Aatishi outside the Chief Minister's residence.
यहाँ पे भारी संख्या में तैनात है, तो अभी हम यहीं पे इंतजार करेंगे।
Listen in.
कार्यकर्ता भी आएंगे क्या? और आप लोगों के नेता या कार्यकर्ता आ रहे हैं, खबर मिल रही जैसे जैसे।
वो तो स्वाभाविक है, आप ऐसे लोकप्रिय मुख्यमंत्री को गिरफ्तार करने की कोशिश करेंगे तो मुझे पूरा भरोसा है कि पूरी दिल्ली भर से लोग आएंगे। दिल्ली के लोग arvind kejriwal से प्यार करते हैं, दिल्ली के लोग arvind kejriwal को अपना भाई मानते हैं, अपना बेटा मानते हैं, अपने परिवार का सदस्य मानते हैं, क्योंकि arvind kejriwal ने दिल्ली वालों की जिंदगी में आमूलचूल परिवर्तन किया है और इसी वजह से मोदी जी को डर लगता है arvind kejriwal से।
All right, Aatishi there speaking to the press. Aatishi, Saurabh Bhardwaj, the entire top leadership of the Aam Aadmi Party trying to make its way to the CM's residence. What we are also being told that now there's a clarion call of sorts to the cadre to move towards the CM's residence. Both sides, what we are being told of the CM's residence has been blocked. Listen in to Aatishi again.
Quash किए जाएं। आज ही high court ने notice दिया है कि क्यों arvind kejriwal को इंटरिम रिलीफ ना मिले, लेकिन उसके बावजूद कोर्ट के फैसले का इंतजार किए बिना आज ही ईडी arvind kejriwal जी को गिरफ्तार करने पहुंच गई है। क्यों? ये साफ दिखाता है कि एक राजनीतिक साजिश है। ये साफ दिखाता है कि ईडी के पीछे से छुपकर bharatiya janata party और प्रधानमंत्री narendra modi जी arvind kejriwal पर हमला कर रहे हैं, क्योंकि प्रधानमंत्री narendra modi जी को पता है कि अगर पूरे देश में कोई एक नेता है जो उनको चैलेंज कर रहा है, वो नेता arvind kejriwal है।
ईडी कह रही है कि फिलहाल ये भी search operation है और पूछताछ की जा रही है।
तो search operation के लिए उन्हें 4-4 बसों में police भर के लाने की क्या जरूरत थी? search operation के लिए उन्हें 2-2 वैन rapid action force भर के लाने की क्या जरूरत थी? search operation के लिए पूरे इलाके में बैरिकेड लगाने की क्या जरूरत थी? तो ये बिल्कुल साफ है। देखिए, ये कोई पहला search operation थोड़ी हो रहा है, सैकड़ों जगह रेड मार चुके हैं, एक रुपया नहीं मिला है ईडी को 2 साल में। तो ये सिर्फ और सिर्फ arvind kejriwal जी को गिरफ्तार करने की साजिश है। लेकिन मैं फिर से कहूंगी प्रधानमंत्री narendra modi जी को कि arvind kejriwal एक इंसान नहीं है, arvind kejriwal एक आइडिया है, arvind kejriwal एक विचार है। आप एक arvind kejriwal को गिरफ्तार करोगे तो सैकड़ों arvind kejriwal इस देश के संविधान को बचाने के लिए खड़े हो जाएंगे।
आपका संपर्क हो पा रहा है अरविंद जी से? कुछ बात हो पाई है?
नहीं, अभी कोई संपर्क नहीं है।
क्या मोबाइल स्विच ऑफ है?
गिरफ्तार हो जाते हैं तो क्या आप लोग यहाँ प्रदर्शन करेंगे, क्या करेंगे आप?
घर परिवार में किसी से संपर्क हुआ?
देखिए, अभी तो देखते हैं क्या होता है।
मैम, अभी police आपको जाने दे रही है या नहीं? आपको रोक रही है?
नहीं, हम तो अभी यहीं पे वेट कर रहे हैं।
ये देख सकते हैं आतिशी यहाँ पर मौजूद है।
नहीं।
Ma'am,
ma'am, court में क्योंकि पूरा मामला है तो एक रिएक्शन इस पर जरूर आप दे दीजिए कि इसमें नेक्स्ट स्टेप अब क्या होगा, क्योंकि आज ही जैसे कि कोर्ट में भी गया था मामला और चीजें हुई थी आज भी।
देखिए, ये बिल्कुल साफ है कि ईडी और bharatiya janata party जो उनके मालिक हैं, कोर्ट का सम्मान नहीं करते हैं। अगर वो कोर्ट का सम्मान करते तो आज ही धमक बढ़ने की क्या जरूरत थी? जब कोर्ट ने नोटिस दे दिया तो वो क्यों इस फैसले का इंतजार क्यों नहीं कर सकते? तो ये बिल्कुल साफ है कि राजनीतिक साजिश है और वो arvind kejriwal को गिरफ्तार करना चाहते हैं।
क्या आप आगे जाने की कोशिश कर रहे हैं और क्या रोका गया है?
नहीं, ऐसा कोई इरादा नहीं है।
जी।